हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? GK2020 YouTube channel में आपका हार्दिक स्वागत है। आज है 16 दिसंबर 2019 और सभी बड़ी खबरों को कवर करते हुए हमने आज का करंट अफेयर का वीडियो तैयार किया है और क्वालिटी की दृष्टि से लाजवाब यह वीडियो है। तो प्लीज दोस्तों यह वीडियो स्टार्ट से एंड तक जरूर देखिएगा। लास्ट में मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और आज के वीडियो के क्वेश्चन की PDF File नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक रख दी है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और दोस्तों हमारा वादा है, यदि आपने एक साल तक के लिए हमारे इस यूट्यूब चैनल के करंट अफेयर वीडियो के देखने की आदत बना ली तो मान करके चलिए आपका जो सोचने का तरीका है वो पूरी तरह चेंज हो जाएगा। और दोस्तों आपकी आने वाली एग्जाम में करंट अफेयर का एक सिंगल क्वेश्चन भी गलत नहीं हो सकता। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। आज का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में सुर्खियों में रही लिसीप्रिया कंगुजम कौन है? तो दोस्तों लिसीप्रिया कंगुजम कौन है? बहुत ही शानदार यह क्वेश्चन है। वो हमारे भारत देश की ग्रेटा थनबर्ग है, यानी कि पर्यावरण कार्यकर्ता है लिसीप्रिया कंगुजम। और इसीलिए इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। और यहां मैं आपको लिसीप्रिया की एक इमेज दिखाना चाहूंगा, क्योंकि वो सिर्फ महज आठ साल की है। कितनी साल की? आठ साल की यह लिसीप्रिया हाल ही में क्यों करंट अफेयर में है? हमारे भारत की सबसे बड़ी पर्यावरण कार्यकर्ता। तो देखिए, मणिपुर की इस नन्ही पर्यावरण कार्यकर्ता ने स्पेन की राजधानी मैड्रिड में हाल ही में कॉप 25 आयोजित हुआ, उस जलवायु शिखर सम्मेलन में वैश्विक नेताओं से अपनी धरती और उन जैसी मासूमों के भविष्य को बचाने के लिए तुरंत कदम उठाने की गुहार लगाई। और इसीलिए आपको याद रखना है इसी के बारे में। तो लिसीप्रिया कंगुजम अब तक 21 देशों का दौरा कर चुके हैं। कितने देशों का? 21 देशों का दौरा कर चुकी है और जलवायु परिवर्तन मसले पर विविध सम्मेलनों में अपनी बात रख चुकी है। और स्पेन के मैड्रिड में जब लिसीप्रिया ने अपना भाषण दिया तो दोस्तों स्पेन के बहुत बड़े प्रमुख जो अखबार है इसी के फ्रंट पेज में भी लिसीप्रिया सुर्खियों में रही और उसी को बोल दिया भारत की ग्रेटा थनबर्ग। दोस्तों बात अच्छी लगती है तो लाइक करना मत भूलिएगा। आगे बढ़ते हैं हम दूसरे क्वेश्चन की ओर। हाल ही में किस राज्य की पुलिस ने फॉरेंसिक रिपोर्ट के लिए एक अनोखी बार कोडिंग शुरू की है? तो हाल ही में एक स्टेट है जिसने फॉरेंसिक रिपोर्ट के लिए एक अनोखी बार कोडिंग शुरू की है, उस स्टेट का नाम है हरियाणा। क्या नाम है? हरियाणा। और इसीलिए इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। और इस बार कोडिंग क्या है और इसके मदद से क्या फायदा होगा, किसके द्वारा विकसित की गई है, वो भी यहां मैं क्लियर कर दूं। तो यह बारकोडिंग हाल ही में विकसित की गई है। हरियाणा पुलिस ने छेड़छाड़ मुक्त आपराधिक जांच सुनिश्चित करने के लिए अद्वितीय बारकोडिंग सॉफ्टवेयर जिसका नाम रखा गया है ट्रैकिया, उसी को हाल ही में अपनाया है। और इस सॉफ्टवेयर को मूल रूप से एक कैदी द्वारा डिजाइन किया गया है, यानी कि एक कैदी द्वारा डिजाइन किया गया है जो कि पेशे से एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है और इसे अपनी पत्नी की हत्या करने का आरोप है और उसी के द्वारा यह विकसित किया गया है और अपनाया है हरियाणा ने। तो हाल ही में इस ट्रेकिया नामक सॉफ्टवेयर को लॉन्च किया है यहाँ के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने। तो देखिए, हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने मधुबन स्थित पुलिस कॉम्प्लेक्स में हरियाणा पुलिस के फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी के ट्रेकिया बार कोडिंग सिस्टम का उद्घाटन किया। किसने किया? तो मनोहर लाल खट्टर ने, जो हरियाणा के सीएम। लेकिन हरियाणा की कैपिटल का नाम क्या है? चंडीगढ़। और हरियाणा के हाल ही के राज्यपाल कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य, जो हरियाणा के हाल ही के राज्यपाल है। और दोस्तों, हमारा राज्यपाल और चीफ मिनिस्टर से जुड़ा हुआ एक वीडियो भी हमारे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल है, यदि आपने नहीं देखा है तो देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं तीसरे क्वेश्चन की ओर। हाल ही में किस कंपनी ने भारत के लिए पहली बार वॉइस ओवर वाईफाई पेश किया है? तो वॉइस ओवर वाईफाई हाल ही में लॉन्च किया है भारतीय एयरटेल ने, यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। और जब भारतीय एयरटेल ने इस वॉइस ओवर वाईफाई की सुविधा अवेलेबल करवाई है तो इसमें क्या है? तो देखिए, वाईफाई कॉलिंग विशेष रूप से उन क्षेत्रों के लिए लक्षित है जहां सेल्यूलर नेटवर्क मजबूत नहीं है, यानी कि इंटरनेट के माध्यम से या तो वाईफाई के जरिए आप कॉलिंग कर सकते हैं और एचडी वॉइस कॉलिंग कर सकते हैं। और इसी इंटरनेट के जरिए उपयोगकर्ताओं को अपना डेटा उपयोग होने की वजह से इसके लिए कोई चार्ज भी नहीं देना पड़ता। तो देखिए, वाईफाई कॉलिंग क्या है? यह high speed internet connection broadband के माध्यम से उच्च परिभाषा यानी कि हाई डेफिनेशन वॉइस कॉल प्राप्त करने के लिए उपयोग करता है और इन कॉलों के लिए अतिरिक्त भुगतान नहीं करना पड़ता, यह इसकी खास बात है। और हाल ही में इसे लॉन्च किया है भारतीय एयरटेल ने। तो भारतीय एयरटेल के बारे में आपको याद रखना है कि इसकी स्थापना 7 जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे को हुई। और भारतीय एयरटेल के हाल ही के स्थापक कौन है? तो सुनील भारती मित्तल, जो यहां आप इमेज में देख रहे हैं यह है सुनील भारती मित्तल, जिसने भारतीय भारती एयरटेल की स्थापना की। और इसका मुख्यालय कहां पर स्थित है? नई दिल्ली में। लेकिन भारती एयरटेल के हाल ही के वर्तमान सीईओ मतलब चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर कौन है? तो गोपाल वित्तल। कौन? गोपाल वित्तल हाल ही में एयरटेल के सीईओ है। चौथा क्वेश्चन, हाल ही में मार्क बाउचर को किस देश की क्रिकेट टीम का मुख्य कोच बनाया गया है? तो यहां आप देख सकते हैं यह एक विकेट कीपर रह चुके हैं मार्क बाउचर, जिसको हाल ही में अपने देश दक्षिण अफ्रीका ने अपनी क्रिकेट टीम का मुख्य कोच बनाया है और इसीलिए इस क्वेश्चन का भी ऑप्शन सही है। और यहां हम बात करते हैं मार्क बाउचर की, जो बन गए हैं दक्षिण अफ्रीका क्रिकेट टीम के मुख्य कोच। तो देखिए, दक्षिण अफ्रीका के पूर्व विकेट कीपर बल्लेबाज मार्क बाउचर को दक्षिण अफ्रीका क्रिकेट टीम का मुख्य कोच बनाया गया है और बुरे दौर से गुजर रही टीम को उबारने के लिए प्रबंधन ने पूर्व दिग्गज को बड़ी जिम्मेवारी सौंप दी है। तो यानी कि हाल ही में कोई अच्छा प्रदर्शन दक्षिण अफ्रीकी क्रिकेट टीम नहीं कर रही है और बुरे प्रदर्शन को देखते हुए मार्क बाउचर को बनाया गया है यहां का मुख्य कोच। और मार्क बाउचर साल 2023 तक दक्षिण अफ्रीकी क्रिकेट टीम के कोच रहेंगे। पांचवा क्वेश्चन, निम्न में से कौन 17 दिसंबर को विजिटर्स अवार्ड 2019 प्रदान करेंगे? तो कल ही 17 दिसंबर है और 17 दिसंबर को विजिटर्स अवार्ड्स 2019 प्रदान करेंगे हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद, और वो भी दिल्ली के राजभवन में। और इसीलिए इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। और विजिटर अवार्ड्स की बात आती है और रामनाथ कोविंद की, तो देखिए हाल ही में करंट में क्या है। तो देखिए, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद मंगलवार को राष्ट्रपति भवन में विजिटर्स अवार्ड 2019 प्रदान करेंगे। और यह क्या है? उच्च शिक्षा संस्थान के 49 संस्थानों के प्रमुख के अलावा मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक और मानव संसाधन विकास राज्य मंत्री संजय धोत्रे भी इस सम्मेलन में भाग लेंगे। और यहां आपको याद रखना है, उच्च शिक्षा के 49 संस्थान यहां हिस्सा लेंगे, इसके प्रमुख यहां मौजूद रहेंगे। छठा क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रीय विजय दिवस कब मनाया गया? तो हाल ही में राष्ट्रीय विजय दिवस यानी कि बांग्लादेश को स्वतंत्र होने की घोषणा, यानी कि बांग्लादेश की स्वतंत्र होने की घोषणा तो मार्च में कर दी गई थी, लेकिन इस पाकिस्तान के साथ हुए युद्ध के बाद हमने जब विजय हासिल की तो वो दिनांक थी 16 दिसंबर, यानी कि आज ही राष्ट्रीय विजय दिवस मनाया जाता है। और इसीलिए इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और यहां मैप में देख सकते हैं हमारा भारत की तरह दिख रहा यह है बांग्लादेश। और बांग्लादेश के इस मुक्ति संग्राम के बारे में बात करें तो साल उन्नीस उन्नीस में भारत और पाकिस्तान के बीच हुए युद्ध में पाकिस्तान सेना पर भारत की जीत के उपलक्ष्य में हर साल 16 दिसंबर को विजय दिवस मनाया जाता है और आज ही हम विजय दिवस मना रहे हैं, तो इसे बांग्लादेश मुक्ति युद्ध भी कहते हैं। बांग्लादेश का स्वतंत्रता संग्राम मार्च 1971 में हुआ था और यह मुक्ति संग्राम भी कहते हैं। और यह युद्ध वर्ष 1971 में 25 मार्च से लेकर 16 दिसंबर तक चला गया था। और देखिए दोस्तों, 16 दिसंबर को अपने आप को सरेंडर कर दिया था पाकिस्तान ने और हमारी जीत हुई थी। और इसीलिए आज के दिवस को हम राष्ट्रीय विजय दिवस के रूप में मनाते हैं। सातवां क्वेश्चन, हाल ही में आंध्र विश्वविद्यालय में वर्चुअल पुलिस स्टेशन का उद्घाटन किसने किया? तो आंध्र प्रदेश यूनिवर्सिटी में हाल ही में वर्चुअल पुलिस स्टेशन, यहां पहले तो पढ़िए, Andhra Pradesh first virtual police station to come up Andhra Pradesh university. तो यह हाल ही में इसका उद्घाटन किया है आंध्र प्रदेश के सीएम वाई एस जगनमोहन रेड्डी ने, और इसीलिए इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और हाल ही में जब इस आंध्र प्रदेश विश्वविद्यालय में पहला जब वर्चुअल पुलिस स्टेशन खुला है, तो आप यहाँ इमेज में भी देख सकते हैं। तो यह आंध्र प्रदेश राज्य में इस तरह की पहली सुविधा अवेलेबल की गई है। और छात्रों की शिकायतों को रिपोर्ट करना आसान बनाने के लिए आंध्र विश्वविद्यालय के कुलपति के सुझाव पर यह वर्चुअल पुलिस स्टेशन की स्थापना की गई है। और यहां बात करते हैं आंध्र प्रदेश की, तो पहले आप मैप में देखिए, यह है आंध्र प्रदेश और आंध्र प्रदेश से यहां विलग होकर यह बन गया है तेलंगाना। और यहाँ आंध्र प्रदेश देखिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ओडिशा और यहाँ पर छत्तीसगढ़, यहाँ पर तेलंगाना, केरल और तमिलनाडु से जुड़ा हुआ है आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? हाल ही में हैदराबाद है, लेकिन होने वाली है अमरावती, जो अगले 10 साल में बनकर तैयार हो जाएगी और पूर्ण रूप से यह प्लानिंग बद्ध सिटी होगा अमरावती। और आंध्र प्रदेश का गठन कब किया गया? तो भाषा के तौर पर अलग होने वाला सबसे पहला कोई स्टेट है तो वो है आंध्र प्रदेश, जिसका गठन 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरपन को हुआ है। दोस्तों यहाँ टाइप मिस्टेक है। और देखिए राज्यपाल कौन है? विश्वभूषण हरिचंदन। और इसके चीफ मिनिस्टर कौन है? जगन मोहन रेड्डी। तो भाषा के तौर पर 1953 में यह सबसे पहले हमारा भारत देश का अलग स्टेट बना। आठवां क्वेश्चन, 15 दिसंबर निम्न में से किस व्यक्ति का जन्म दिवस है? यानी कि कल ही 15 दिसंबर थी और 15 दिसंबर हमारे बाईचुंग भुटिया और गीता फोगट का जन्म दिवस है और इसीलिए इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है, ए और बी दोनों, यानी कि बाईचुंग भुटिया और गीता फोगट दोनों का जन्म दिवस कल मनाया गया और हमारे लिए, भारत देश के लिए इसने कई सारे अच्छे काम किया है और भारत देश का नाम रोशन किया है। और यहां आप एक जो इमेज देख रहे हैं वो है पोट्टी श्री रामुल्लू की। और पोट्टी श्री रामुल्लू भाषा के तौर पर जब जब आंध्र प्रदेश स्टेट बना तब वो पहले ऐसे शहीद हुए थे और कई दिनों तक वो भूखे रहे और उसके बाद इसकी मृत्यु हो गई और वो गांधी जी के करीबी थे और स्वतंत्रता सेनानी भी थे और इसका पुण्यतिथि पोट्टी रामुल्लू की पुण्यतिथि कल थी। और जन्म दिवस की बात करें तो बाईचुंग भूटिया, बाईचुंग भूटिया का जन्म 15 दिसंबर 1976 को सिक्किम के गंगटोक में हुआ। और बाईचुंग भूटिया कौन थे? भारत के प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ियों में से एक थे। और बात करते हैं गीता फोगाट की, तो गीता फोगाट का जन्म 15 दिसंबर 1988 को हरियाणा के भिवानी जिले में हुआ। और गीता फोगाट कौन है? तो भारतीय महिला फ्री स्टाइल पहलवान है जिन्होंने पहली बार भारत के लिए कॉमनवेल्थ गेम में स्वर्ण पदक जीता है और वो 2010 में। नौवां क्वेश्चन, 107वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन 3 जनवरी 2020 से कहां किया जाएगा? तो हाल ही में 2020 आने वाला है और उसी की दिनांक 3 जनवरी को 107वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन बंगलुरु में किया जाएगा। कहां पर? बंगलुरु में, यानी कि कर्नाटक के कैपिटल बंगलुरु में यह भारतीय विज्ञान कांग्रेस संस्थान द्वारा यह 2020 में इंडियन साइंस कांग्रेस का 107वां संस्करण आयोजित होगा। और इसीलिए इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। और यहां हम बात करते हैं 107वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस की, तो इसमें क्या याद रखना है, इसका आयोजन 3 जनवरी 2020 से किया जाएगा। और किस थीम रखी गई है, कौन सी थीम रखी गई है, तो 107वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस की थीम रखी गई है विज्ञान व तकनीकी ग्रामीण विकास। यानी कि यहाँ इंग्लिश में मैं पढ़ूं तो science and technology rural development, जो इस साल की यह 107वें इंडियन साइंस कांग्रेस की थीम रखी गई है। और उद्घाटन इसका कौन करेंगे? हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा इस फेस्टिवल का उद्घाटन होगा। और भारतीय विज्ञान कांग्रेस जिसकी स्थापना कब की गई थी? 1914 में। और इसमें तकरीबन 30,000 से अधिक सदस्यों के रूप में भी सदस्य शामिल है, जिसका हाल ही में आयोजन किया जाएगा।
दसवां क्वेश्चन, हाल ही में सातवीं आर्थिक जनगणना यानी कि सेवंथ इकोनॉमिक सेंसस की शुरुआत कहां की गई? तो हाल ही में यह दिल्ली में शुरुआत की गई है। कहां से? दिल्ली से। और इसीलिए इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। और हम बात करते हैं इस इकोनॉमिक सेंसस की जो हाल ही में दिल्ली में शुरू हुई है। तो हाल ही में करंट इश्यू चर्चा में क्या है? तो 13 दिसंबर 2019 को दिल्ली में सातवीं आर्थिक जनगणना की शुरुआत की गई और दिल्ली आर्थिक जनगणना शुरू करने वाला 26वां राज्य है। कौन से नंबर का? 26वां राज्य है, जबकि 20 राज्यों और 5 केंद्र शासित प्रदेशों में यह कार्य पहले भी चल रहा है। और यहां बात करते हैं वर्ष 2019 में सातवीं आर्थिक जनगणना का संचालन सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय द्वारा किया जाता है, यह बात याद रखना है। और यहां दिल्ली, यहां स्टेट लिखा है, लेकिन यह 26वां ऐसा हमारा केंद्र शासित प्रदेश है। तो यहां हम पहुंच गए हैं ग्यारहवें क्वेश्चन के ओर। ग्यारहवां क्वेश्चन, निम्न में से कौन नवीकरणीय ऊर्जा की सुविधा से वंचित तबकों को ऊर्जा सुलभ कराने के लिए ग्रीन विंडो का निर्माण करेगी? तो नवीकरणीय ऊर्जा यानी कि हमने 2022 में जिस तरह इस नवीकरणीय ऊर्जा के प्रयोग का उपयोग करते हुए एक लक्ष्य नक्की किया है, तो उसी को ऐसी ऊर्जा सुलभ कराने के लिए ग्रीन विंडो का निर्माण किया है इरेडा ने। किसने? इरेडा ने। और हाल ही में जब मैड्रिड में यह जलवायु सम्मेलन हुआ तो उसमें भी इरेडा ने यह घोषणा की है और इसीलिए इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और यहां बात आती है इरेडा की, तो इरेडा का पूरा नाम क्या है? Indian Renewable Energy Development Agency Limited, जो इरेडा का पूरा नाम है। और यह भारत सरकार के नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के अधीन कार्यरत एक मिनी रत्न श्रेणी वन प्रकार की कंपनी है। और ग्रीन विंडो के लिए लगभग 20 मिलियन अमेरिकी डॉलर के आवंटन पर भी विचार किया गया है और इसीलिए आपको इरेडा का नाम याद रखना है। बारहवां क्वेश्चन, जलवायु परिवर्तन पर अगली वार्ता का आयोजन कहां होगा? तो हाल ही में जब 25वां कॉप सम्मेलन संपन्न हुआ और अगली कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज का सम्मेलन 26वां आयोजित होने जा रहा है ग्लासगो में। कहां पर? ग्लासगो में। अगले साल कॉप 26 आयोजित होगा। कहां पर? ग्लासगो में। और इसीलिए इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही है। और यहां बात करते हैं ग्लासगो की, तो मैं आपको मैप की ओर ले चलूं तो यहां देखिए यूनाइटेड किंगडम, यहां पर यूनाइटेड किंगडम लिखा हुआ है और यहां पर स्कॉटलैंड स्थित है और यहां आयरलैंड और यहां पर फ्रांस और जर्मनी।
और यहां पर है नॉर्वे। तो यहां यूनाइटेड किंगडम में यहां लोकेशन है ग्लासगो का, जहां कॉप 26 आयोजित होगा और इसीलिए आपको इस प्लेस का नाम याद रखना है ग्लासगो। तेरहवां क्वेश्चन, अमेरिकी कांग्रेस ने भारत के किस उपग्रह को संबद्ध नौ परिवहन उपग्रह प्रणाली के रूप में नामित करने की सहमति दी है? तो हाल ही में मैं आपको बता दूं, इस हमारा सैटेलाइट का नाम है नाविक। क्या नाम है? नाविक। और जो हमारे पूरे भारत की 15,000 किलोमीटर की रेंज को कवर करता है और यह सैटेलाइट को हाल ही में अमेरिकी कांग्रेस द्वारा संबंध नौ परिवहन उपग्रह प्रणाली के रूप में नामित करने की सहमति दी है और इसीलिए हमारे लिए बहुत अच्छी बात है इस नाविक सैटेलाइट के लिए और इसलिए इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। और यहां बात करते हैं हम इस इश्यू की। तो अमेरिकी कांग्रेस ने भारत के नाविक उपग्रह को संबंध नौवहन उपग्रह प्रणाली के रूप में यूरोपीय संघ के गैलीलियो और जापान के क्यू जेड डबल एस के साथ नामित करने की सहमति दी है और भारत की नाविक उपग्रह प्रणाली को एक संबंध प्रणाली के रूप में नामित करना अमेरिका के multi global navigation satellite system receiver के विकास के लिए एक प्रोटोटाइप कार्यक्रम विकसित करने का हिस्सा है और हमारे इस सैटेलाइट का काफी इसमें अहम योगदान है, जिसे हम जीपीएस ट्रैक करने में काफी अहम साबित है। हम बात करते हैं कल के वीडियो के क्वेश्चन की ओर। तो दोस्तों कल मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में इंडिया इंटरनेशनल गिटार फेस्टिवल 2019 में विश्व को किस वाद्य यंत्र से अवगत कराया गया? तो विश्व को यह जिसका नाम है पुष्पा वीणा। क्या नाम है? पुष्पा वीणा से हाल ही में विश्व को अवगत कराया गया और इसीलिए इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और सभी को सही आंसर देने के लिए कॉन्ग्रेचुलेशन। और आज का वीडियो का क्वेश्चन ये रहा स्क्रीन पर। तो आज का क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रीय गंगा परिषद की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की? और यदि दोस्तों कल का वीडियो आपने देखा है तो आंसर तो श्योर पता ही होगा। तो प्लीज दोस्तों यहां चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है और उसी में से आपको चॉइस करना है कि राष्ट्रीय गंगा परिषद की पहली बैठक की अध्यक्षता किसने की और आंसर देना है नीचे कमेंट बॉक्स में। तो दोस्तों आज का वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा, हेल्पफुल लगा तो एक छोटी सी उम्मीद आपसे रखते हुए कि फेसबुक, व्हाट्सएप और टेलीग्राम के जरिए आज के वीडियो की लिंक आपके दोस्तों को शेयर करना मत भूलिएगा। कल फिर मिलेंगे नए करंट अफेयर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।